नमस्कार दोस्तों, दिवाली एक ऐसा त्यौहार है जिसका लोग बेसब्री से इंतज़ार करते हैं। दिवाली से दो दिन पहले धनतेरस का त्यौहार मनाया जाता है। इस साल आज यानी 10 नवंबर को धनतेरस मनाया जाएगा। इस दिन लोग लक्ष्मी और कुबेर की पूजा करते हैं, जिससे घर में धन की कमी न हो। इसके अलावा लोग धनतेरस के दिन गोल्ड, सिल्वर, नए बर्तन की खरीदारी भी करते हैं। कहा जाता है इस दिन गोल्ड, सिल्वर, बर्तन आदि की खरीदारी करना शुभ माना जाता है। धनतेरस के दिन लोग कई गाड़ी, कार, मोबाइल, लैपटॉप आदि भी खरीदते हैं। लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें धनतेरस के दिन नहीं खरीदना चाहिए। नुकीली चीज़ें। धनतेरस के दिन चाकू और कैंची जैसी नुकीली चीज़ें खरीदने से बचना चाहिए। माना जाता है कि ये चीज़ें परिवार के लिए बैड लक लेके आती हैं। स्टील। धनतेरस के दिन कई लोग स्टील के बर्तन खरीदते हैं। हालांकि धनतेरस पर स्टील न खरीदने की सलाह दी जाती है। इसकी जगह आप तांबे या कांस की चीज़ें खरीद सकते हैं। लोहा। धनतेरस के दिन लोहे के बर्तन या लोहे से बनी चीज़ें खरीदने से बचना चाहिए, क्योंकि यह अशुभ माना जाता है। कहते हैं लोहा खरीदने से धन के देवता कुबेर नाराज़ हो जाते हैं। कांच के बर्तन। धनतेरस के दिन कांच के बर्तन या कांच से बनी चीज़ें खरीदना भी अशुभ होता है, क्योंकि कांच की चीज़ें राहु से संबंधित होती हैं। एल्युमिनियम और प्लास्टिक प्रोडक्ट। धनतेरस के दिन एल्युमिनियम और प्लास्टिक प्रोडक्ट से बनी चीज़ों को खरीदने से बचना चाहिए। इसकी बजाय किसी धातु से बनी चीज़ें खरीदें। तेल या घी। धनतेरस के दिन तेल या घी खरीदना अशुभ माना जाता है। अगर किसी व्यक्ति को इसकी ज़रूरत हो तो एक दिन पहले या एक दिन बाद में ही खरीदें। आर्टिफिशियल सोना। धनतेरस के दिन सोना खरीदना शुभ होता है, लेकिन इस दिन नकली सोने के ज्वेलरी, सिक्के और अन्य चीज़ें नहीं खरीदनी चाहिए। खाली बर्तन। इस बात का विशेष ध्यान रखना चाहिए कि मार्केट से खरीदे बर्तन को धनतेरस के दिन लाने से पहले उसमें पानी या अनाज ज़रूर डाल लें। तो दोस्तों, इन छोटी चीज छोटी चीज़ों का ध्यान रख करके आप अपने घर में लक्ष्मी को आमंत्रित कर सकते हैं। नमस्कार।